Namskar dosto, main Mandeep sharma are Tech में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, यदि आप अपने Facebook account पर टू स्टेप वेरिफिकेशन या फिर लॉगिन अलर्ट लगाए हुए रहते हैं तो जब भी आपके Facebook account को कोई लॉगिन करने की कोशिश करता है या फिर लॉगिन कर लेता है तो आपके पास एक नोटिफिकेशन आ जाती है कि आपके Facebook account को किसी ने लॉगिन कर लिया है। और दोस्तों, यदि आप अपने Facebook account पर जीमेल अकाउंट को लगाए रहते हैं तो आपके जीमेल अकाउंट पर भी इस तरह से एक नोटिफिकेशन आ जाती है कि आपके Facebook account को किसी ने लॉगिन कर लिया है या फिर उस पर लॉगिन एक्टिविटी हुई है। आप अपने Facebook account को चेक कर लीजिए और उसको रिकवर कर लीजिए। तो दोस्तों, यदि आप उसको नहीं देख पाते हैं कुछ टाइम तक तो आपका जो Facebook account है टू स्टेप वेरिफिकेशन कोड यदि आप उस पर लगाए रहते हैं तो आपका Facebook account Facebook lock कर देता है ताकि कोई और आपके Facebook account को लॉगिन ना कर पाए और उसका गलत इस्तेमाल ना कर पाए। तो दोस्तों, यदि आपका Facebook account लॉक हो जाता है तो आपको किस तरह से उसको अनलॉक करना है, आज की इस वीडियो में मैं आपको इसी के बारे में बताने वाला हूं। तो दोस्तों, यदि आपका Facebook account भी लॉक हो गया है या फिर दोस्तों भविष्य में लॉक ना हो आप चाहते हैं तो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं कि कैसे आप उसको अनलॉक कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसके बारे में जानने के लिए आपको चलना होगा मेरे मोबाइल की स्क्रीन पर। दोस्तों, मोबाइल की स्क्रीन पर जाने से पहले मैं हमेशा की तरह आपसे एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा, यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को नीचे लाल वाले Subscribe बटन पर क्लिक करके Subscribe जरूर करें और बेल आइकन दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर दें, ताकि जब भी इस चैनल पर मेरी कोई नई वीडियो अपलोड हो तो उस वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचे सबसे पहले आपके पास। तो दोस्तों, यदि आपका Facebook account भी लॉक्ड कर दिया जाता है उस पर अनयूजुअल एक्टिविटी के कारण, यानी दोस्तों आपका Facebook account जो लॉक्ड होता है वो उस कारण से होता है कि यदि आपने अपने Facebook account पर टू स्टेप वेरिफिकेशन को इनेबल किया हुआ है और आपके Facebook account को यदि बार-बार कोई लॉगिन करने की कोशिश करता है तो Facebook आपके अकाउंट को लॉक्ड कर देता है। तो उसको अनलॉक करने के लिए आपको simply go start get started पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद ये देखिए आपको तीन स्टेप यहाँ पर करने पड़ते हैं अपने Facebook account को अनलॉक करने के लिए। उसको करने के लिए आपको सिंपली नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर यदि आपने अपना मोबाइल नंबर अपने Facebook account से ऐड किया हुआ है तो आपको यहाँ पर ये देखिए फ़ोन नंबर पर सेलेक्ट करना है और यदि आपने जीमेल अकाउंट को ऐड किया हुआ है तो जीमेल पर क्लिक करना है। और यदि आप इनमें से किसी को भी ऐड करके नहीं रखते हैं अपने Facebook account पर तो दोस्तों आप अपने Facebook account को अनलॉक नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने अपना मोबाइल नंबर भी ऐड किया हुआ है, तो यहाँ पर मैं मोबाइल नंबर को सेलेक्ट करके नेक्स्ट पर क्लिक करूँगा और जैसे ही मैं नेक्स्ट पर क्लिक करूँगा तो मेरे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, जो ओटीपी मुझे यहाँ पर डालना है।
देखते हैं दोस्तों कितनी देर बाद यहाँ पर ओटीपी आता है। दोस्तों यहाँ पर काफ़ी टाइम हो चुका है लेकिन अभी तक ओटीपी नहीं आया है। इसका कारण है कि दोस्तों यदि आप Facebook लाइट का यूज़ करते हैं, यानी Facebook लाइट ऐप का यूज़ करते हैं इस प्रोसेस के लिए, तो Facebook लाइट से ये काम नहीं हो पाएगा, ये प्रोसेस नहीं हो पाएगा। इसके लिए दोस्तों आपको Facebook लाइट ऐप को अपने मोबाइल से अनइंस्टॉल करना होगा और अनइंस्टॉल करने के बाद आपको आना है अपने ब्राउज़र में। तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ पर अनइंस्टॉल कर लेता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों मैंने Facebook लाइट ऐप को अपने मोबाइल से अनइंस्टॉल कर दिया है। अनइंस्टॉल करने के बाद यहाँ पर मैं चला गया हूँ ब्राउज़र में। ब्राउज़र में जाने के बाद Facebook सर्च करना है, अपने अकाउंट की आईडी को डालना है, पासवर्ड डालना है और जैसे ही डालेंगे तो इस तरह का ही इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। और यहाँ पर भी आपको वही प्रोसेस करना है, अपना मोबाइल नंबर सेलेक्ट करना है और नेक्स्ट पर क्लिक करना है और यहाँ पर एक कोड आपके पास आ जाएगा। ये देखिए मेरे मोबाइल नंबर पर कोड आ चुका है, मैं यहाँ पर इस कोड को डाल देता हूँ और कोड डालने के बाद आपको सिंपली सबमिट पर क्लिक करना है। सबमिट पर क्लिक करने के बाद आपका जो लॉगिन डिटेल है वो कन्फर्म हो जाएगी, यानी दोस्तों ये कन्फर्म हो जाएगा कि आपका ही ये अकाउंट है। कंफर्म होने के बाद दोस्तों आपको सिंपली नेक्स्ट पर क्लिक करना है और नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों फिर से आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है और नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का पेज खुलकर आ जाएगा, जिसमें दोस्तों आपका मोबाइल नंबर और आपकी जीमेल आईडी यहाँ पर दिखाई दे रही होगी यदि आपने ऐड की होगी तो। अब यदि आपकी यहाँ पर जीमेल आईडी नहीं है कोई सी, यानी दोस्तों यदि एक और जीमेल आईडी यहाँ पर ऐड है और आप उसको रिमूव करना चाहते हैं तो रिमूव करने के लिए यहाँ पर क्लिक करके आप उसको सेलेक्ट करके यहाँ पर रिमूव पर क्लिक करके रिमूव भी कर सकते हैं। और यहाँ उधर और यहाँ पर यदि किसी और की जीमेल आईडी या मोबाइल नंबर नहीं है तो आपको सिंपली नीचे वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और नीचे वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपना एक नया पासवर्ड बना लेना है। जैसे मैं यहाँ पर बना लेता हूँ अपना नया पासवर्ड। पासवर्ड बनाने के बाद दोस्तों आपको सिंपली सेव चेंजेस के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपका पासवर्ड चेंज हो जाएगा। दोस्तों पासवर्ड चेंज होने के बाद आप Facebook लाइट ऐप को अपने मोबाइल में इंस्टॉल करके अपने Facebook account को उसमें लॉगिन कर सकते हैं। आपका Facebook account लॉगिन हो जाएगा। जैसे यहाँ पर मैं अपने Facebook account को लॉगिन कर लेता हूँ Facebook लाइट ऐप में, लाइट ऐप को इंस्टॉल करके। तो ये देखिए दोस्तों मेरा Facebook account unlock हो चुका है और यहाँ पर मैंने अपने Facebook account को लॉगिन भी कर लिया है। तो दोस्तों यदि आपका Facebook account भी अनयूजुअल एक्टिविटी के कारण लॉक्ड हो जाता है तो आप इस तरह से उसको Unlocked कर सकते हैं।
तो दोस्तों यह वीडियो यहीं पर समाप्त होती है। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और दोस्तों यदि आपका Facebook account unlock हो गया हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और आपका भी लॉक हुआ था पहले और आपने इसी तरह से अनलॉक किया था तो आप भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, या फिर किसी और तरीके से आपने अनलॉक किया था उसके बारे में भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को करते हैं यहीं पर ख़त्म। मिलते हैं एक और नई शानदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।